हेलो दोस्तों मेरा नाम Ankit Singh और इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ hypertension प्रेगनेंसी। तो दोस्तों जो भी जितने टाइप के आपके प्रेगनेंसी के अंदर hypertension होते हैं उनको कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, कैसे उनके अंदर मैनेजमेंट करते हैं, कैसे उसको हम डायग्नोस करते हैं, तो सारी बातें इस वीडियो के अंदर मैं एक फ्लो चार्ट की हेल्प से, जिसे माइंड मैपिंग बोलते हैं, उससे हम इस वीडियो के अंदर बहुत आसान तरीके से सारी चीज़ों को एक जगह पर डिस्कस करेंगे, जिससे चीज़ें कनेक्ट होंगी और चीज़ें को याद करने में ज़्यादा ईजी होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये हम preeclampsia पर जाएं, हम सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो hypertension होता है प्रेगनेंसी के अंदर वो मेनली होता है आपका तीन टाइप का। तीन टाइप का कैसे कि जब आपका एक तो hypertension होता है 20 वीक से पहले, यदि आपका पीरियड ऑफ गेस्टेशन 20 वीक से कम है और उसका हाई बीपी 140/90 से ज़्यादा है और प्रोटीन एंड EOD मतलब एंड ऑर्गन डैमेज यदि नहीं है, तो हम उसको बोल लेंगे 20 से ज़्यादा होता है तो उसको बोलते हैं गेस्टेशनल। यदि 20 से कम है, यदि आपका 20 वीक से पहले आपका बीपी चेक किया आपने और आपको नॉर्मली और 20 वीक से पहले या 12 वीक्स पोस्टमार्टम उसके बाद, उस कंडीशन को बोलते हैं हम chronic hypertension. क्योंकि जो gestational hypertension है ना, जो आपका 12 वीक डिलीवरी तक ठीक हो जाता है, लेकिन 12 वीक के बाद भी यदि hypertension रहता है तो हम उसको chronic hypertension बोलते हैं। तो ये दो कंडीशन होती हैं, gestational hypertension 20 वीक से ज़्यादा और ये chronic hypertension 20 वीक से पहले या आपका डिलीवरी के 12 वीक बाद। यदि ये दो कंडीशन है जो मेनली अपने को ध्यान रखना है। एक थर्ड कंडीशन आती है preeclampsia, वो हम देखते हैं नेक्स्ट चार्ट के अंदर। लेकिन यदि gestational hypertension है तो उसको हम कैसे मैनेजमेंट करेंगे? gestational hypertension दो कंडीशन हो सकती है दोस्तों। नंबर कंडीशन होगी जब आपका पीरियड ऑफ गेस्टेशन होगा 37 वीक से ज़्यादा, ठीक है, तो आप उस केस में डिलीवरी कर सकते हैं अपन। यदि आप पीरियड ऑफ गेस्टेशन 37 वीक से कम है तो अपन अपने पास दो ऑप्शन होते हैं। एक तो होता है कि जब बीपी उसका 160 और 110 से ज़्यादा हो, मतलब काफ़ी ज़्यादा बीपी आई है, तो हम उसको ट्रीट करेंगे एज ए preeclampsia को ट्रीटमेंट करते हैं, जो अभी हम नेक्स्ट चार्ट के अंदर देखेंगे कि preeclampsia को कैसे ट्रीटमेंट करते हैं। लेकिन यदि आपका ऐसा नहीं है, बीपी कंट्रोल्ड है, हाइपरटेंशन नॉर्मल जो रेंज होती है उसमें, तो हम उसको एक्सपेक्टेंट मैनेजमेंट कर सकते हैं। इसके अंदर हम क्या करेंगे दोस्तों, हम मैटरनल मॉनिटरिंग करेंगे, फीटल मॉनिटरिंग करेंगे और एंटी hypertension देंगे, एंटी hypertension ड्रग देंगे। जब आप यदि बीपी 150/100 से ज़्यादा है, उससे यदि कम है तो नॉर्मली हम एंटी hypertension ड्रग नहीं देते हैं। ठीक है, ये बात हुई नंबर 1 gestational hypertension की। लेकिन एक कंडीशन और आती है जब आपका chronic hypertension होता है। chronic hypertension में हम देखिए क्या करेंगे। chronic hypertension में दो टाइप, इसमें भी दो ऑप्शन आते हैं अपने पास। यदि आपका नॉर्मल ज़्यादा सी फीचर नहीं आ रहे हैं एंड ऑर्गन डैमेज के, प्रोटीनूरिया के या बीपी ज़्यादा हाई नहीं है, तो हम उसमें नॉर्मल वेल कंट्रोल्ड केस में 39 वीक पर डिलीवरी कराने का सोचते हैं, ठीक है। 39 वीक पे हमको डिलीवरी कराना होता है। लेकिन यदि पेशेंट डेवलप करता है न्यू ऑनसेट प्रोटीनूरिया या एंड ऑर्गन डैमेज के साइन देता है या कंट्रोल hypertension है 20 वीक के बाद भी, तो उस कंडीशन में अपने को क्या होता है, अपने को वो उस कंडीशन को बोलते हैं दोस्तों chronic hypertension with superimposed eclampsia, pre eclampsia, ठीक है। chronic hypertension पहले था, लेकिन जो फीचर है जो प्रोटीनूरिया हुआ, आपका एंड ऑर्गन डैमेज के फीचर हुए, उनकी वजह से हमने बोला सुपर इम्पोज्ड pre-eclampsia, ठीक है। तो उसको हम मैनेजमेंट करते हैं, मैनेजमेंट एज pre-eclampsia. जो pre-eclampsia के नॉर्मल मैनेजमेंट होता है वैसे हम इसका मैनेजमेंट करते हैं, ठीक है। तो ये बात हुई दो आपके साइड में आपको ध्यान रखना, नंबर 1 गेस्टेशनल, नंबर 2 आपका chronic hypertension. Chronic hypertension 20 week से पहले या डिलीवरी के 12 वीक के बाद, और उसके बीच वाला पीरियड हो गया गेस्टेशनल, ठीक है। ये नॉर्मल दो केस हुए, लेकिन ये तो नॉर्मल है। लेकिन जो pre-eclampsia क्या होता है कि जो gestational hypertension होता है दोस्तों, उसके अंदर आपके प्रोटीन नहीं होता है, एंड ऑर्गन डैमेज के फीचर नहीं आते हैं। लेकिन यदि hypertension के साथ साथ आपके फीचर आ जाते हैं, प्रोटीनूरिया भी यदि आपको देखने को मिलता है, टेस्ट आपने टेस्ट किया यूरिन के अंदर तो प्रोटीनूरिया मिला, एंड ऑर्गन डैमेज के आपके साइन मिलते हैं, तो उस कंडीशन को बोलते हैं हम pre-eclampsia. तो उसमें नंबर 1 चीज़ आपको याद रखना है, क्वेश्चन आता है पैथोफिजियोलॉजी पर कि pre-eclampsia का पैथोफिजियोलॉजी कोज क्या है। तो नंबर 1 कोज होता है दोस्तों एब्सेंट वस्कुलर रीमॉडलिंग। नॉर्मली जो आपका प्रेगनेंसी के अंदर वेस्कुलर रीमॉडलिंग होती है, यदि इस केस के अंदर एब्सेंट रहती है तो उसमें आपका यूट्रोप्लेसेंटल इंसफिशिएंसी हो सकता है और प्लेसेंटल इस्चेमिया हो सकता है। इसके अंदर आप प्रीडिक्टर के कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रीडिक्टर कौन से हैं। जो आपका VEGF है, वस्कुलर एंडोथेलियल ग्रोथ फैक्टर और प्लेटलेट, वो आपके कम रहते हैं नीचे वाले, और जो आपके ऊपर वाले हैं SFLE1 और SENG, ये जो प्रीडिक्टर हैं ये आपके रेज होते हैं इस कंडीशन में। इसके अलावा ऐसा जेनेटिक भी कॉज हो सकता है और इम्यून मेडिएटेड भी कॉज हो सकता है। इम्यून मेडिएटेड कॉज आपका मेनली क्या किसकी वजह से होता है, वो होता है आपका पैटर्नल एंटीजन की वजह से, ठीक है। पैटर्नल एंटीजन आपका मेन रीजन होता है इसका immune mediated pathophysiology of preeclampsia, ठीक है। ये नंबर 1 बात हुई। इसका जो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों वो है आपका हाई रिस्क। जो हाई रिस्क कौन है, जो आपका पहले, क्योंकि कुछ केस ऐसे होते हैं जो हाई रिस्क होते हैं, उनके अंदर अपने को प्रोफाइलेक्सिस कुछ देना होता है, जैसे एस्प्रिन देते हैं अपन प्रोफाइलेक्सिस, तो वो कौन से कौन से कैटेगरी है वो आपको हमें पता होना चाहिए। नंबर 1 जो कैटेगरी आती है वो आती है आपकी प्रीवियस PREECLAMPSIA, यदि प्रीवियस केस PREECLAMPSIA का है तो हाई रिस्क केस के अंदर आएगा। डायबिटीज विद वस्कुलोपैथी, ये भी आपका हाई रिस्क कैटेगरी के अंदर आता है। Chronic kidney disease, APLA, SLE, multifetal pregnancy and chronic hypertension, ये जितनी भी 5-6 कैटेगरी हैं ये हाई रिस्क होती हैं PREECLAMPSIA के लिए। तो इन केस में अपन क्या करते हैं, अपन देते हैं लो डोज एस्पिरिन। स्टार्ट कब करेंगे, क्वेश्चन आता है 12 वीक, जो 12 वीक पीरियड ऑफ गेस्टेशन है वहाँ से हम स्टार्ट करते हैं प्रोफाइलेक्सिस, लो डोज एस्पिरिन देते हैं। ये दो पॉइंट ये इंपॉर्टेंट याद रखना है, एक आपका pathophysiology, एक आपका रिस्पेक्ट, एक आपका हाई रिस्क। इसके बाद नेक्स्ट आता है दोस्तों एक कंडीशन कि नॉर्मल एक कंडीशन जो पहला वाला केस लिख रखा है ना, वो एक आपका एक एक्सट्रीम केस होता है कि जब आपका बीपी भी तो आपका होता है 160 से ज़्यादा, एंड ऑर्गन डैमेज मिल रहा है, प्रोटीन मिल रहा है, तो उसको बोलते हैं अपन PREECLAMPSIA विद सीवियर फीचर, क्योंकि आपको दोनों चीज़ मिल रही है ना इसके अंदर, प्रोटीन मिल रहा है, एंड ऑर्गन डैमेज के भी साइन मिल रहे हैं, तो इसका एक अलग आपका मैनेजमेंट होता है। तो इसकी हम पहले बात करते हैं, पहले हम नॉर्मल की बात करते हैं, फिर हम सीवियर फीचर की बात करेंगे। ये सीवियर फीचर में अंदर देखिए आप क्या क्या आ गया, एंड ऑर्गन डैमेज और प्रोटीनूरिया आ गया। लेकिन यदि आपका जो नॉर्मल PREECLAMPSIA है उसके अंदर आपकी जो सीवियर फीचर आपकी नहीं मिलेंगी, विदाउट सीवियर फीचर। यदि विदाउट सीवियर फीचर है दोस्तों तो नॉर्मल PREECLAMPSIA हो गया। यदि आपका सीवियर फीचर है एंड ऑर्गन डैमेज की तो हम बोलेंगे PREECLAMPSIA विद सीवियर फीचर, उसका अलग मैनेजमेंट होगा और नॉर्मल PREECLAMPSIA का अलग मैनेजमेंट होगा। आपको ध्यान रखना है, कई बहुत बार इसके मैनेजमेंट पूछा जाता है कि नेक्स्ट टाइप ऑफ मैनेजमेंट क्या होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं PREECLAMPSIA विदाउट सीवियर फीचर। तो विदाउट सीवियर फीचर के अंदर दोस्तों आपको क्या क्या ध्यान रखना है, तो ध्यान रखना नंबर 1 चीज़ आती है gestation, period of gestation. Period of gestation दो टाइप का हो सकता है, मतलब दो टाइम हो सकता है, एक 37 वीक से ज़्यादा, एक 37 वीक से कम। यदि 37 वीक से ज़्यादा टाइम हो चुका है प्रेगनेंसी को तो हम डिलीवरी करवाते हैं। कौन सा मोड, वेजाइनल डिलीवरी प्रीफर्ड होता है। यदि एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग हम दे सकते हैं यदि आपका बीपी 150/100 से ज़्यादा हो कंसिस्टेंटली, एक बार मेंशन करने से नहीं होगा। यदि आपका क्वेश्चन के अंदर बार बोला गया है कि कंसिस्टेंटली आपका 150/100 से ज़्यादा प्रेशर, तभी हम एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग देंगे। उसमें ड्रग ऑफ चॉइस होती है लेबेटोलोल। लेबेटोलोल आपकी ड्रग ऑफ चॉइस होती है PREECLAMPSIA के अंदर hypertension के लिए। नंबर 2 कंडीशन आती है जब पीरियड ऑफ गेस्टेशन होता है लेस देन 37 वीक, तो उसमें दो कंडीशन आएंगी फिर से कि आपका एक कंडीशन हो सकती है कि उसके अंदर अनकंट्रोल्ड hypertension हो, मतलब hypertension बहुत ज़्यादा है, तो उसमें अपने को अपना नेक्स्ट मैनेजमेंट होता है डिलीवरी करनी होती है बच्चे की, ठीक है। एक चीज़ याद रखनी है। एक होता है कंट्रोल्ड बीपी। कंट्रोल्ड बीपी है तो हम क्या करेंगे, बीपी को यदि बीपी कंट्रोल्ड है hypertension ड्रग से तो हम क्या कर सकते हैं, हम कर सकते हैं एक्सपेक्टेंट मैनेजमेंट। एक्सपेक्टेंट मैनेजमेंट में क्या आएगा, हम मैटरनल मॉनिटरिंग करेंगे, लेबोरेटरी जो टेस्ट होते हैं वो करवाएंगे, बीपी दिन में 2 बार देखेंगे, बीपी ट्वाइस ए डे, और एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग तभी देंगे जब आपका बीपी 150/100 से ज़्यादा हो, ठीक है। ड्रग ऑफ चॉइस इसके अंदर भी आपका लेबेटोलोल होती है, ठीक है, लेबेटोलोल। तो लेबेटोलोल आपका ड्रग ऑफ इसके अंदर जो ड्रग ऑफ चॉइस है hypertension के लिए, जो पहले भी नॉर्मल में भी थी, ठीक है। लेकिन आपका हम कब देंगे एंटी hypertension ड्रग, जब आपका 2 बार हम बीपी मापे 15 मिनट अपार्ट, मतलब 15 मिनट के गैप में अपने बीपी टेस्ट किया और दोनों बार आपका 150/100 से ज़्यादा आया बीपी, तो हम उसको एंटी hypertension ड्रग चलाते हैं। इसके अलावा एक्सपेक्टेंट के अंदर फीटल मॉनिटरिंग आती है दोस्तों, फीटल मॉनिटरिंग करेंगे और आपका जो लंग मैचुरेशन है उसके स्टेरॉइड देंगे जब आपका पीरियड ऑफ गेस्टेशन होगा लेस देन 34 वीक। हमेशा याद रखना है, स्टेरॉइड तभी देंगे, 37 वीक से कम नहीं देंगे। या आपका पीरियड ऑफ गेस्टेशन होना चाहिए 34 वीक से कम होना चाहिए, तभी हम आपका स्टेरॉइड स्टार्ट करते हैं। तो ये वो आपका विदाउट सीवियर फीचर के मैनेजमेंट। उसके बाद एक कंडीशन आती है दोस्तों, जो सीवियर फीचर के साथ यदि आपको पेशेंट आता है, एंड ऑर्गन डैमेज के सीवियर फीचर साइन लेके आता है, तो हम फिर से दो कैटेगरी में चला जाता है उसको मैनेजमेंट करने का। तो उसमें दो कैटेगरी कौन सी कौन सी हैं। नंबर 1 कैटेगरी है दोस्तों आपका, जब आपका जो पीरियड ऑफ गेस्टेशन है वो आपका मोर देन 34 वीक है, तो उसमें अपन क्या करेंगे, डिलीवरी मैन मैनेजमेंट होता है, स्पेसिफिक मैनेजमेंट होता है। इसके अलावा एंटी hypertension ड्रग देंगे hypertension कंट्रोल करने के लिए, उसमें ड्रग ऑफ चॉइस होती है लेबेटोलोल। लेकिन लेबेटोलोल यदि हाइपरटेंशन बीपी आपका 160/110 से ज़्यादा है तो हम आईवी लेबेटोलोल देंगे। इसके अलावा एक ड्रग और भी हम यूज़ करते हैं सेकंड लाइन, वो होता है आईवी हाइड्रोलाजिन, ठीक है। ये बहुत तुरंत इफेक्ट होता है इसका सेकंड ड्रग और आपका ज़्यादातर यूज़ होती है। और इसके अंदर हम प्रोफाइलेक्टिक MgSO4 देते हैं आपका, यदि ये प्रीक्लेम्सिया eclampsia में कन्वर्ट ना हो इसके लिए प्रोफाइलेक्टिक MgSO4 भी हम देंगे इस केस के अंदर। सेकंड जो कंडीशन आती है दोस्तों वो आती है जब आपका पीरियड ऑफ गेस्टेशन होता है less than 34 week. Less than 34 week है तो उसमें अपन क्या करेंगे, दो कंडीशन आती हैं। यदि आपका कुछ केस ऐसे हैं उनके अंदर अपने को मेन डिलीवरी करवानी पड़ेगी। कौन से कौन से ऐसे केस हैं, अनकंट्रोल्ड hypertension है, मैटरनल शॉक है, no reassuring fetal heart rate है, इम्पेंडिंग eclampsia है, हेल्प सिंड्रोम का केस है, अब्रप्शन की सस्पेक्टेड है, पल्मोनरी एडिमा प्रेजेंट है, रीनल फेलियर प्रेजेंट है, IUGR with oligohydramnios present है, तो उस कंडीशन में आपको उस आपका मेन फर्स्ट स्टेप होता है नेक्स्ट स्टेबलाइजेशन के बाद डिलीवरी, डिलीवरी करना आपका मेन स्टेप होता है। इसके अलावा आपको प्रोफाइलैक्टिक MgSO4 तो इसमें भी देंगे और एंटी hypertension ड्रग देंगे हम hypertension कंट्रोल करने के लिए। ये आपका इन फ्यूचर में उसमें यदि पेशेंट स्टेबल है, यदि पेशेंट स्टेबल है 34 वीक से कम वाले केस के अंदर, ठीक है, बीपी आपका स्टेबल बीपी है और फीटस भी ठीक है, तो उसमें हम क्या करते हैं, हम करते हैं conservative management till 34 week. Conservative management क्यों करेंगे? क्योंकि 34 वीक से आपका बहुत पहले बहुत ज़्यादा प्रीमेच्योरिटी होती है, तो 34 वीक तक हम वेट करते हैं, कंजर्वेटिव मैनेजमेंट करते हैं। कैसे हम कंजर्वेटिव मैनेजमेंट करेंगे, देखिए इसके अंदर हम कंजर्वेटिव मैनेजमेंट हम करते हैं। नंबर 1 जो कंजर्वेटिव मैनेजमेंट होता है, जैसे पहले हमने किया था, मैटरनल मॉनिटरिंग हम कैसे करेंगे, लैब टेस्ट करेंगे, बीपी चेक करेंगे। इसके अलावा एंटी hypertension ड्रग देंगे और स्टीरॉयड देंगे, जब लंग मैच्योरिटी के लिए स्टीरॉयड देंगे यदि आपका इसके अंदर 34 वीक से कम पहले होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका हो गया इसके लिए। लेकिन जो आपका सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है इसके अंदर, ये तो ये हुआ। उसके बाद ये जो साइड वाला है ना, इसका पार्ट नहीं है, वो आपका MgSO4 का है, वो हम ऊपर पढ़ेंगे, ठीक है। वो क्या है, ये इतना ही है इसके अंदर आपका कंजर्वेटिव मैनेजमेंट हम करते हैं। उसके बाद आपका कंजर्वेटिव मैनेजमेंट करने के बाद 37 वीक के बाद हम डिलीवरी करवाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका लास्ट केस। इसके अंदर यदि इस पेशेंट के अंदर टोनिक क्लोनिक सीजर भी प्रेजेंट हो, टोनिक क्लोनिक सीजर यदि आपका सीजर प्रेजेंट है preeclampsia केस में, तो कंडीशन आ जाती है eclampsia. क्या कोज होता है इसका? Cerebral hypoxia and cerebral oedema cause होता है eclampsia का। डेफिनेटिव मैनेजमेंट है उसका, इसका होता है डिलीवरी। ये आपको बात हमेशा ध्यान रखनी है। इसमें आपको और क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, प्रिवेंशन ऑफ मैटरनल ट्रॉमा आपका मेन मकसद होना चाहिए, प्रिवेंशन ऑफ मैटरनल हाइपोक्सिया आपका मेन मकसद होना चाहिए, प्रिवेंशन ऑफ रिकरेंट सीजर आपका मेन मकसद होना चाहिए, ठीक है। एंटी hypertension ड्रग देंगे हम hypertension को कंट्रोल करने के लिए। रिकरेंट सीजर है उसको मैं कम करने के लिए दोस्तों हम देते हैं, ड्रग ऑफ चॉइस होती है मैग सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट, सबसे इंपॉर्टेंट ड्रग है preeclampsia में, या प्रोफाइलेक्सिस के लिए अपनी देते हैं। रिकरेंस को प्रिवेंट करने के लिए जो रेजिमेन होता है वो होता है पेरिचार्ड रेजिमेन, ये भी कई बार इससे क्वेश्चन आता ही है। MgSO4 बहुत इंपॉर्टेंट या फेवरेट टॉपिक है एग्जामिनर का। तो इसमें सबसे पहले जो चीज़ क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि MgSO4 के बारे में आप बताइए, जो इसके डोज के अकॉर्डिंग आपके कई बार क्वेश्चन आते हैं। डोज के अकॉर्डिंग कैसे क्वेश्चन आते हैं? नंबर 1 डोज आता है कि लोडिंग डोज कितना देते हैं। लोडिंग डोज होता है इस केस में 14 ग्राम। 14 ग्राम में 4 ग्राम हम देते हैं IV, वो होता है 20%, ठीक है। 20% आपका मतलब सॉल्यूशन होना चाहिए, 20% MgSO4 मतलब 80% आपका नॉर्मल सलाइन के साथ हम मिक्स करके देते हैं। उसके बाद आता है 10 ग्राम देंगे हम, 50% MgSO4 होगा और IM देंगे। शुरू का 4 ग्राम था IV, उसके बाद था 10 ग्राम था नेक्स्ट IM, ठीक है। इसके बाद आता है कि यदि हम मेंटेनेंस डोज डालने से पहले, एक लोडिंग डोज होती है, एक मेंटेनेंस डोज होती है। मेंटेनेंस डोज को स्टार्ट करने से पहले हम तीन चीज़ देखते हैं। एक देखते हैं पेटेलर रिफ्लेक्स प्रेजेंट होना चाहिए, रिस्पिरेटरी रेट मोर देन 12 होना चाहिए, और UO मतलब यूरिनरी आउटपुट आपका more than 100 in last 4 hour. ये होना, तीनों क्राइटेरिया यदि आप फुलफिल करते हैं तभी हम मेंटेनेंस डोज करते हैं, क्योंकि फिर उसके बाद यदि ऐसा नहीं होगा तो फिर उसका टॉक्सिसिटी ज़्यादा, उसके बेनिफिट से ज़्यादा नुकसान होने के ज़्यादा चांस रहते हैं, ठीक है। तो इसके बाद मेंटेनेंस डोज कितनी होती है दोस्तों? मेंटेनेंस डोज होती है इसके अंदर MgSO4 की 5 ग्राम IM every 4 hourly. उसमें 14 ग्राम था लोडिंग डोज, ये है 5 ग्राम इंट्रामस्कुलर देंगे एवरी 4 आवरली, ठीक है। और इसका जो नॉर्मल थेरेपेटिक लेवल होता है वो होता है 4 to 7। और आपके यदि फर्स्ट साइन होता है जो आपका इसे टॉक्सिसिटी ऑफ MgSO4 को इंडिकेट करता है वो होता है loss of deep tendon reflex, जो आपका पेटेलर रिफ्लेक्स है वो आपका लॉस हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपके देखिए कैसे आपको इसको वो कर सकते हो। मैं देखिए ये चार्ट है, मैं अपने टेलीग्राम चैनल है Dr Ankit Singh, वहाँ आप सर्च कीजिएगा, वहाँ भी PDF डाल दूँगा, दोनों पेज आपको वहाँ से मिल जाएंगे। और वहाँ पर आप इसको आराम से इसको डाउनलोड कर सकते हो। और आराम से इसको कैसे, क्योंकि जो PREECLAMPSIA को अपन देखिए मैंने 7 पार्ट के अंदर डिवाइड किया है। 7 पार्ट के अंदर नंबर 1 है severe feature, second pathophysiology, third है आपका हाई रिस्क, चौथा आपका मैनेजमेंट ऑफ नॉर्मल PREECLAMPSIA, ठीक है, और पांचवा आपका टोनिक सीजर जो eclampsia. तो आप इसके अंदर आपको 5 पार्ट जो 5 जो वो है जो माइंड मैपिंग होती है ना, उसके अंदर ऐसे खींचते हैं 1 2 3 4 5, मतलब 5 आपको डॉट कनेक्ट करनी है। ऐसे ही आपको जो hypertension है वो आपके 3 है, एक गेस्टेशनल, एक क्रोनिक, एक आपका PREECLAMPSIA, ठीक है। इस तरह से आप इन दो चार्ट के हेल्प से दोस्तों आपके लगभग 90% से ज़्यादा क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएंगे। आपके कोई भी कितना भी क्लिनिकल क्वेश्चन हो, कितना भी आपको कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो, यदि आप इस चार्ट को अच्छी तरह समझते हो, 2-3 बार एक बार पढ़ते हो दोस्तों, आपसे कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। आपको बस एक बार हो सकता है कि अभी आपने एक बार किया तो एक बार खुद से पढ़िएगा, खुद से चार्ट बना सकते हो खुद का, यदि राइटिंग में थोड़ा आपको प्रॉब्लम है, ठीक है। तो दोस्तों होप कि आपको इस वीडियो से हेल्प हुआ होगा। वीडियो से हेल्प हुआ तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे आने वाले वीडियो का आपको पता चल जाए। और ऐसी वीडियो मैं डालता रहूँगा। आप मेरे को बता सकते हो आपको कोई टॉपिक पे इस टाइप का चार्ट चाहिए हो तो वीडियो को देखने के लिए thank you, bye.